हेलो दोस्तों, यूट्यूब चैनल TECH Tandav में आपका स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो में हम जानेंगे कि कैसे हम instagram की एक पर्सनल अकाउंट को professional account में कन्वर्ट कर सकते हैं। दोस्तों आप अगर instagram के एक पर्सनल अकाउंट ओपन किया है और उस अकाउंट को आप, आप एक बिजनेस अकाउंट में या फिर professional account में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो वो आप बिल्कुल कर सकते हैं। ये वीडियो को कहीं पे भी स्किप ना करके पूरा देख लीजिए, आप बहुत ही आसानी से ये काम कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अभी तक अगर हमारे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया तो SUBSCRIBE कर लीजिए और वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और जितना हो सके इस वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हमें instagram ओपन करना है। instagram ओपन करने के बाद बॉटम राइट कॉर्नर में यहाँ पे देखिए हमारे लोगो होता है, इस पे हमें टैप कर देना है। फिर इस तरह की इंटरफेस आ जाएगा। फिर यहाँ पे टॉप राइट कॉर्नर में देखिए थ्री लाइन का ऑप्शन है, इस ऑप्शन पे हमें टैप कर देना है। फिर हमें यहाँ पे नीचे चले आना है और यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन मिलते हैं सेटिंग्स एंड प्राइवेसी का, इस ऑप्शन पे हमें टैप कर देना है, ठीक है। फिर इस तरह की इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे हमें क्या करना है, ऊपर की तरफ थोड़ा सा स्क्रॉल करना है। फिर यहाँ पे देखिए आपको एक ऑप्शन मिलेगा अकाउंट टाइप एंड टूल्स का, इस ऑप्शन पे हमें टैप कर देना है, ठीक है। फिर यहाँ पे देखिए आपको दो ऑप्शन मिलेगा, एक है स्विच टू professional account और एक है ऐड न्यू professional account. तो हमें यहाँ पे क्या करना है, हम पर्सनल अकाउंट को professional account में स्विच करेंगे, इसलिए हमें यहाँ पे इस ऑप्शन पे टैप कर देना है स्विच टू professional account. तो इस पे हम टैप करते हैं। फिर इस तरह की इंटरफेस आ जाएगा। फिर यहाँ पे आपको professional account का फीचर्स के बारे में बताएंगे, ये आप चाहो तो पढ़ सकते हो। पढ़ने के बाद यहाँ पे कंटिन्यू पे टैप कर देना है, फिर से कंटिन्यू पे टैप करना है, फिर से कंटिन्यू पे टैप करना है, फिर से कंटिन्यू पे टैप कर देना है। फिर यहाँ पे इस तरह के इंटरफेस आ जाता है और यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है what best describes you, categories help people find account like yours, you can change this at any time. मतलब यहाँ पे बोल रहे हैं आपको एक कैटेगरी चूज करना होगा जो करने से आपका अकाउंट को सही लोग ढूंढ सके। तो हमें यहाँ पे क्या करना होगा, एक कैटेगरी चूज करना होगा। आप जिस टाइप का कंटेंट क्रिएट करते हैं या फिर जो बिजनेस करते हैं उस टाइप की कैटेगरी यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे, ठीक है। देखिए यहाँ पे बहुत सारे कैटेगरीज है, आर्टिस्ट, म्यूजिशियन, ब्लॉगर, क्लोथिंग और बहुत सारे कैटेगरीज यहाँ पे हैं। जैसे कि मैं एक वीडियो क्रिएटर हूँ तो यहाँ पे मैं वीडियो क्रिएटर सिलेक्ट करूँगा, ठीक है। तो इस पर मैं सिलेक्ट कर देता हूँ। फिर यहाँ पे ऊपर देखिए आपको एक ऑप्शन मिलेगा डिस्प्ले ऑन प्रोफाइल। अगर आप इस बटन को ऑन कर देंगे तो आप जिस कैटेगरी को चूज़ किया है वो कैटेगरी आपका प्रोफाइल के नीचे शो करेगा। तो अगर हम कैटेगरी को प्रोफाइल के नीचे शो करना चाहते हैं तो हम क्या करेंगे, इस बटन को ऑन कर देंगे, ठीक है। इसके बाद हमें यहाँ पे नीचे डन पे टैप कर देना है, ठीक है। फिर आप अगर एक क्रिएटर है तो आप यहाँ पे क्रिएटर सिलेक्ट करेंगे और अगर आप एक बिजनेसमैन है तो यहाँ पे बिजनेस सिलेक्ट करेंगे, ठीक है दोस्तों। तो मैं एक क्रिएटर हूँ इसलिए मैं यहाँ पे क्रिएटर को ही सिलेक्ट रहने देता हूँ। इसके बाद नीचे यहाँ पे हमें नेक्स्ट पे टैप कर देना है, ठीक है।
फिर यहाँ पे आपको फाइव स्टेप फिलअप करने के लिए बोलेगा। यहाँ पे आप एक एक करके सारे स्टेप को फिलअप कर सकते हैं या फिर किसी भी एक स्टेप को अगर फिलअप कर देंगे तो भी आपका बिजनेस अकाउंट या फिर professional account बन जाएगा। आप पहले एक स्टेप को फिलअप करके बिजनेस अकाउंट बना लेंगे, फिर बिजनेस अकाउंट बनने के बाद या फिर professional account बनने के बाद आप कभी भी ये सारे स्टेप को फिलअप कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे देखिए मैं एक स्टेप को फिलअप किया है, कंप्लीट योर प्रोफाइल, इस पर टैप करते हैं। फिर यहाँ पे आपको आपका नाम और यहाँ पे यूज़र नेम और यहाँ पे बायो की जगह आप अपना एड्रेस दे सकते हैं और नीचे यहाँ पे ऐड लिंक पे टैप करके आप कोई भी लिंक दे सकते हैं। जैसे कि आपका अगर यूट्यूब चैनल है तो उसका लिंक दे सकते हैं, फेसबुक का लिंक दे सकते हैं, या फिर आपका अगर वेबसाइट है तो वेबसाइट का लिंक भी यहाँ पे दे सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो इस तरह आप किसी भी एक स्टेप को फिलअप कर लेंगे तो आपका बिजनेस अकाउंट बन जाएगा। तो देखिए मैं यहाँ पे टिक पे टैप कर देता हूँ और मेरा बिजनेस अकाउंट बन जाएगा। ठीक है, अब यहाँ से बैक चलते हैं होम स्क्रीन में, फिर से टैप करते हैं ये लोगों पे। फिर यहाँ पे देखिए मेरा professional account बन गए हैं। यहाँ पे देखिए प्रोफाइल के नीचे दिखा रहे हैं वीडियो क्रिएटर और नीचे यहाँ पे देखिए प्रोफेशनल डैशबोर्ड दिखा रहे हैं। इसका मतलब है मेरा पर्सनल अकाउंट professional account में कन्वर्ट हो चुका है। इसके बाद आप यहाँ पे टैप करके सारे स्टेप को फिलअप कर सकते हैं या फिर अगर नहीं करेंगे तो भी आप आपका बिजनेस अकाउंट को चला सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह आप instagram के पर्सनल अकाउंट को बिजनेस अकाउंट में या फिर professional account में कन्वर्ट कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो कैसा लगा जरूर कमेंट करके बताना। तो आज के लिए इतना ही, thank you, bye bye.